हलो स्टूडेंट्स और एक बार फिर से सौगत करते हैं आप सभी लोग आपके अपने शैनल पे तो आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो में सी बात कर रहे होंगे आखिर में डबलू भी जई के पेपर को कैसे अटेम्ट करेंगे चीक है क्या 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 स्ट्राटिजी और क जे में अलग होता है शेक, अगर मैं लेवल की बात आपको बता हूँ तो जे में मैस का लेवल होता है, वो लग बल करना होग है ठीक है साथ में लोग रब सीट भी प्रोवाइट नहीं करते हैं, तो आपको बहुत अच्छे से टाइम मैंनेस्मेंट करना पड़ेगा, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको सभी बाते बताऊंगे, कैसे आपको टाइम मैंनेस्मेंट को रखना पड़ेगा, दिमाग में और फिर पेपर को अटेम्ट करना पड़ेगा, ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को, अगर पाली बार आयोगे चैनल पर तो प्लीज चैनल को सब्स्राइब करना, लाइक करना अगर वीडियो पसंदा है, और अपने दोस्तों के साथ भी सेयर कर देना, ठीक है, नीचे मेरा टेलिग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आपको डिस्क्रिप्शन में, उसको जाकर आप जॉइन होसे ना, ताकि जितने भी अपडेट्स हैं, सब यह आपको टेलिग्राम पे मिल जाएगे, ठीक है, चले, स्टार्ट करते हैं वीडियो को, अब देखना, आपको पता है कि तीन सेक्षन होते हैं, भी यह इस एक्जाम में, सेक्षन A, सेक्षन B और सेक्षन C, सेक्षन A जो होता है, सेक्षन A जो होता है, वो आपको 1 मार्क्स का होता है, ठीक है, और मैस की बात करो, तो मैस में 50 कुश्चन होते हैं 1 मार्क्स में, अब बहुत सारे लोग आपको बताएंगे न, कि सेक्षन A से पहले, मैं तो सेक्षन A को बात में सॉल्फ करो, पहले आप सेक्षन B को टच्च करो, क्यों हो? क्योंकि सेक्षन B 2 मार्क्स का होता है, मैं बोलता हूँ बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं करना है, क्यों सेर, क्योंकि सेक्षन A में जो कुश्चन मीलेंगे, वो compare to सेक्षन B थोड़ा सा easy मीलेंगे, और आपको पता है पूरा खेल पता है किस चीज का होता है पूरा खेल confidence level का होता है कैसे सर confidence level का कैसे होता है अगर आप exam test कभी भी दिये होगे न तो आपने feel किया होगा कि अगर मैं question paper पलटू सुरू के 10 question, 20 question देखे मुझसे solve भी नहीं हुए मेरा confidence level ना automatically नीचे चला जाएगा पर अगर एक बार मेरा confidence level चला गया ने नीचे तो ऐसे question जो बहुत easy और solve भी हो रहा है ना मेरे से वो भी solve करने में बहुत परसानी होता है तो सबसे पहला मेरा जो tips है ना अपने confidence level को increase करना होगा और उसको increase करने के लिए आपको section एक को दो attempt में खेलना होगा दो attempt में खेलने का मतलब क्या हुआ भाईया कि आपको सबसे fast attempt में उन सारे question को जो बहुत easy लग रहे है सबसे पहले तो easy plus में आपके strong chapters के जो भी chapter आपने strong कर रहा है जिसे for example मांजो limit continuity, differentability के question बहुत easy आते हैं और आपने अगर अच्छे से पढ़ा नहीं भी पढ़ा तो नीचे मेरा playlist आपको crash course का मिल जाएगा उसमें सभी मैंने अच्छे से आपको पढ़ा हुआ ठीक है integration दिख गया आपको differentiation दिख गया इसके बहुत easy question आपको दिख रहे है एक question आया है मैं बोल देता हूँ कोई एक question आया है limit का ही है और मैंने limit बहुत मतलब strong करके रहा है limit के question को तो छोड़ना है एक बाए try करो strong है अगर answer नहीं आ रहा तो एक बाए जल्दी जल्दी check कर लो कुछ गलती तो नहीं है अगर दोबारा में भी आफ जा रहे हो न skip that question यह मेरा सबसे important रहा है आपको skipping करने आना पड़ेगा आपको question को selection कौन से question करने है कौन से question छोड़ना है यह सभी student जो कर लेगा वो time को manage कर लेगा बहुत सारे student पता क्या गलती करते हैं वो इस question पे लेके बैठ जाएंगे उन्हेंने तो मन में बना लिया ego पे ले लिया अपने नहीं इस question को तो मैं solve करके ही रहूंगा इससे पता क्या होगा बहुत सारे question जो easy होंगे न आप उनको देख भी नहीं पाईएगा solve करना तो दूर का बात है देख भी नहीं पाईएगा क्योंकि सिर्फ दो घंटे मिलेंगा बही या सिर्फ टू आवर मिलेगा ठीक है उससे में आपको सब खेलना है तो section एक वह में साथ दो पारी हों में खेलना है पहले पारी में easy question, strong question जो मेरे से बन गए एक ही बार में solve हो गए उनको attempt कर लेना है दोबारा कुछ question को circle करके रखना है जिसको मैं दोबारा attempt करूँगा ठीक है? तीसरी बारी का तो time मिले गए नहीं इसलिए दो बार में अच्छा, फिर आपको section B पे move करना है मैं बोलता हूँ, section B में भी दो होते है एक तो होता है आपको single choice single choice मतलब single correct मैं बोल देता हूँ single correct होता है और एक होता है multiple correct वाला more than one, चीक है? more than one, आपको पता है इस बेचारे में कोई negative marking होती नहीं है तो आप सबसे पहले इसको try करो then after आप इस पे आओ अब इस पे थोड़ा बहुत आप time दे सकते हो चीक हूँ, यह आपको 2 marks दिलाएगा solve करने पे आपको 2 marks दिलाएगा तो attempt करो, नहीं हो रहा है तो थोड़ा time भी दे सकते हो चीक है इस पे आप proper time दे सकते हो more than one की यह खासियत मैं आपको अब भी बता देता हूँ, क्या? कि अगर मांजो, let's say A है B है, C है, D है यह 4 options होते हैं, ठीक है? मैं आपको अच्छे से समझा रहा हूँ है कि एक चीज को वीडियो लेंदी हो तो please skip करके मत जाना, पूरा सुनोगे बहुत help मिलेगा, मैं आपको पूरा guidance कर दे रहा हूँ कि क्या-क्या चीजों को दिमाग में रखना है अगर A, B, C, D, 4 options है ठीक है? मांजो कि मेरा answer आया मेरे को question आता ही नहीं है question आता ही नहीं, लेकिन more than one में तो भाई यह negative marking है नहीं तो अपन को छोड़के थोड़ी आना है, कुछ ना कुछ तो कर नहीं है मैं बोलता हूँ, किसी एक option को पकड़ो उस पर tick कर दो guess, ऐसे ही कर देना है, किसी एक option को पकड़ो उस पर tick कर दो, चुनो भाई या, क्योंकि पता है अगर आपने दो option को tick किया, और अगर यह option गलत है C वाला गलत हो, आपने उसको tick कर लिया तो पूरा गलत माना जाएगा पूरा रोंग माना जाएगा बट अगर आपने एक option को correct किया और अगर आपका किसमा साथ दिया और यह correct options में से है इसलिए अमेशा more than one पे guess करो लेकिन एक ही option को one option को हमेशा guess करो ठीक है, भले more than है लेकिन guessing करना है one option को अगर नहीं आ रहा है तो ठीक है, तो सबसे पहले मैं इसको solve करूँगा नहीं आ रहा है तो guessing करूँगा किसी भी एक option को पकड़के वैसे ही अपनी luck को भी अजमा सकते हो, ठीक है फिर आप इसको attempt करोगे, ठीक अब बात करते हैं, section C की तो वही section C अपना वही है मैंने आपको समझा दिया, section C आपको negative marking नहीं होगा इसमें negative marking नहीं हो, तो इसको तो मैं छोड़ने वाला नहीं हो, अगर छोड़ने वाला नहीं हो मतलब या तो attempt करूँगा, नहीं हुआ तो मैं guess करूँगा, और guess भी कैसा कोई भी एक option, दो option बिल्कुल मत करना guess, बिल्कुल दो option मत करना, क्यों भया, क्योंकि अगर आपने कोई भी दूसरा गलत वाला option select किया और पूरा गलत माना जाएगा आगे कानी समझ में, अब आपको जैसे मैस का पेपर खतम होगा, अपने मैस का पेपर कर लिया अब इक पता है, ब्रीक मिलता है physics और chemistry का अलग, जे मैस में इसमें ऐसा नहीं होता, physics chemistry में तीनों साथ-साथ हो जाते हैं, पर इसमें आपको थोड़ा सा break मिलेगा, then after आपको chemistry and math मिलेगा, बहुत बच्चे इस break में दो काम करेंगे, एक तो math का जो paper attempt किया उसको क्या करेंगे, revise, match करेंगे, किसी और बच्चे, किसी x बच्चे से क्या करेंगे, match करेंगे, तुमारा दूसरी बारी में जाके इसका जंग लड़ना है, ठीक है, physics और chemistry का इसकी revise करना होगे, मैं बोलता हूँ अगर आप revise करना है, चाते होने break में, तो आप chemistry की organic और organic का अगर आपने कोई chat बनाया है, ठीक है, अगर आपने chat प्रिपेर किया, organic और inorganic का ये revise कर सकते हो, physics मत revise करना है, तो बहुत confusion आजाएगा, ठीक है chemistry में organic और inorganic आप revise कर सकते हो, ने तो सबसे best बोलता हूँ, इतने दिन से तो पढ़ी रहो यार, break में आपको क्या करना है या तो कुछ खाने पीने खापी लो दिमाग को fresh करो, कुछ नहीं करो बिल्कुल अराम से, सांत में इकठे, alone, बिल्कुल अकेला बैठ के बिल्कुल rest करो, या फिर कुछ खापी लो, ठीक है, हलका कुछ खापी लो, break में यहीं करना, ने तो बहुत कुछ पढ़ने वाले student है, जो कुछ revise ही करना चाहते हैं, वो organic या inorganic revise करो, ठीक है, फिर भहिया तो physics और chemistry दिखेगा मुझे physics और chemistry में सर्फ किसको पहले attempt करो, यहीं सबसे बड़ा question होगा, तो मैं बोलता हूँ सबसे पहले इस बेचारे को पकड़ो chemistry को पकड़ो, भहिया मेरा physics level भी chemistry बढ़ा देगा, इसलिए मैं बार-बार student को suggest करता हूँ please chemistry मत छोड़ना chemistry में ऐसे-ऐसे question आएंगे जो देखा, टिक किया देखा, टिक किया, ठीक है, पूछ देगा iron का बताओ, कौन से metal six-track होता है ठीक है, direct take a line में आपको ये reaction दिया होगा, alkyl highlight के कोई direct आपको, ठीक है, तो ऐसे question को तो सबसे पहले मैं करूँगा भी है, क्योंकि marks तो equally दिलाएगा, ऐसा तोड़ी है physics का जादा marks दिलादेगा chemistry तो सबसे पहले मैं chemistry attempt करूँगा और वहीं, सबसे पहले एक marks के question, फिर दो मांग, जो मैंने math में बताया ना, सबसे पहले एक marks के question करने है दो बार में उसको attempt करने है, एक बार में direct जो हो रहा है, दुबार मार फिर से मुढ के आना है, और देखना है, जो question रह गया था, बच गया था, उसको try करना है चीक है, और physics के लिए भी फिर वहीं, चीक, तो उम्मीद करता हूँ, आपको समझ में आया होगा, पूरा tips ये सब ही आप follow करना, फिर भी आपको कोई problem है, तो please नीचे आप comment section में mention कर देना, ठीक है, और कोई भी doubt हो, तो पूछ लेना मुझसे, direct मेरा number भी कर सकते हैं, तो मिलते हैं, नेक्स वीडियो में तब तक लिए धन्यवाद पढ़ाई करते रहा ना, नीचे आपको crash course का link मिल जाएगा, और one more important, कि अगर किसी student का rank in case नहीं आपाता है, और वो directed mission चाहता है, management, कोटा के थूँ, नीचे आपको screen पे मेरा number display हो रहा है, आप मुझे वहाँ पर contact कर सकते हैं, ठीक है, चले, बहुत बहुत धन्यवाद